यूपी में लोकसभा चुनाव की बिसात बिछनी शुरू हो गई है। पार्टियां अपने अपने मोहरे सेट कर रही हैं। भाजपा ने यूपी में 80 सीटों पर जीत का टारगेट रखा है। ऐसे में एक एक सीट के लिए प्लानिंग की जा रही है। सभी का वोट हासिल करने के लिए भाजपा छोटे दलों के साथ गठबंधन कर फोकस कर रही है ताकि जातीय और क्षेत्रीय आधार पर इन्हें मिलने वाला वोट बिखर न पाए। भाजपा का प्लान है कि छोटे दलों से गठबंधन कर उनके प्रत्याशियों को अपने सिंबल पर चुनाव लड़ाएगी। भाजपा ने इक्यावन नाम का ऐलान जो पहली सूची जारी की, उनमें निषाद पार्टी के प्रमुख डॉक्टर संजय निषाद के बेटे प्रवीण को बीजेपी सिंबल पर संत कबीर नगर से उतारना इसकी बानगी है। रघुराज प्रताप सिंह उर्फ raja bhaiya की जनसत्ता दल लोकतांत्रिक पार्टी भी NDA के साथ आ सकती है। कौशाम्बी सीट से raja bhaiya की पार्टी का प्रत्याशी बीजेपी सिंबल पर चुनावी अखाड़े में उतर सकता है। सूत्र बताते हैं कि प्रतापगढ़ समेत प्रदेश के ठाकुर वोट बाहुल्य सीटों पर raja bhaiya भाजपा के साथ आकर वोट मांगेंगे। बीजेपी इक्यावन सीटों पर प्रत्याशियों का ऐलान कर चुकी है, बाकी उनतीस सीटों के लिए मंथन कर रही है। बुधवार को हुई भाजपा चुनाव प्रबंधन की समिति की बैठक में चौबीस सीटों पर भाजपा सिंबल पर ही प्रत्याशी उतारने पर चर्चा हुई, जबकि पांच सीटें सहयोगी दल को दी जाएगी। यूपी में राज्यसभा चुनाव की वोटिंग में raja bhaiya ने भाजपा को खुला सपोर्ट किया। लगभग तभी यह साफ हो चुका था कि वे NDA गठबंधन में आने का मन बना चुके हैं। सूत्र बताते हैं कि सुरक्षित सीट कौशाम्बी पर वह अपने उम्मीदवार को भाजपा के सिंबल पर चुनाव लड़ाने को लेकर बात कर रही हैं। raja bhaiya के करीबी और पूर्व सांसद शैलेंद्र सरोज को प्रत्याशी बनाया जा सकता है। बीजेपी ने पहली सूची में कौशाम्बी को छोड़ रखा है। विधानसभा चुनाव में जनसत्ता दल लोकतांत्रिक के सिंबल पर दो विधायक चुने गए। हालांकि प्रतापगढ़, कौशाम्बी के आसपास की कई सीटों पर raja bhaiya का प्रभाव है। वहीं जौनपुर से धनंजय सिंह को किडनैपिंग केस में सात साल की सजा हुई। इससे कहीं ना कहीं क्षत्रिय वोटर्स नाराजगी है। ऐसे में raja bhaiya की बीजेपी के साथ आने से क्षत्रिय वोटर्स में बीजेपी अपना प्रभाव और उसका फायदा बनाए रख सकती है। यूपी में राजपूत छह सात फीसदी तक है। भाजपा ने निषाद पार्टी के अध्यक्ष संजय के बेटे प्रवीण को संत कबीर नगर से अपना टिकट दिया है। तो ये अपने आप में ही चौंकाने वाला फैसला रहा, लेकिन raja bhaiya क्या बीजेपी के साथ आएंगे या अखिलेश के साथ जाएंगे, देखना दिलचस्प रहेगा।